हेलो दोस्तो मैं हूँ विनय और अपने विनय मोटर्स लबर चैनल पर आप सभी लोग को बहुत-बहुत करते हूं दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा जिसी भी में जित्ती बार्निंग लाइट एंड स्विच रहती है उसके बारे में तो यह आपके साइट तरफ यह में तक के इसमें यह वाली इस्टमेंट क्लेश्टर में सो करने लग जाता है जैसे आप यह देख सकते हैं कि आप गाड़ी की सामने वाल नाइट चालू हो गई है और दोस्तों यह इसका हरन का स्विच है दोस्तों अगर गाड़ी की बात करें तो 3DX बैको लोडर जे सी भ पाड़ी पर high beam and low beam यह आपकी indicator बीदिया इसी में गर side में आ जा जा है तो side में इस पें तीन बटन इसमें डिये गए है यह जो आगे की light के हैं यह पीछे की light के हैं पीछे जो इस तरफ एंड यह आपकी KPC की है इसको चालू करने पर दोस्तों यह जो इधार रहता है क्या बोलते है यह KPC तो यह लेप्ट राइट अगर इसको सरकाना है साइड में काम करना है गाड़ी को तो यह बकेट इधार खिसके आ जाता है एंड दोस्तों आपका यह रेज बढ़ाने का ली चालू हो जाती तो पूरी लाइट यह बंद हो जाती है और चालू हो जाती है होने के बाद अगर कोई भी लैड जलती है मतलब आपके गारी में कुछ खराबी आ गया है तो आप चेक करना पड़ता है उसको तो दोस्तों यह वाला जो अगर लैड जला अगर आपको मसीन चलते चलते तो यह आपका इंजन ऑईल प्रिसर का है मतलब आपके इंजन ऑईल मे तब भी लैड जल जाती है और दोस्तों यह वाला जो आइकन हो गया यह वाला यह दोस्तों गारी के ट्रेंप्रिचर को सो करता है कूलेंट ट्रेंप्रिचर रहता है उसको सो करता है कि आपके गारी का ट्रेंप्रिचर बढ़ चुका है दोस्तों यह जब बढ़ता है तो य यह पूरी जब बढ़ जाएगा तब जाके यह वाला लाइट जल जाए आपकी गाड़ी में कि गाड़ी आपके पूरी गरम हो चुकी है और दोस्तों जो यह वाली लाइट हो गई यह जो गाड़ी का ट्रांस्मिशन आइल है उसका प्रेसर बताता है कम जादा किता है आइल क कम है तो जल जाएगा जादा है तब भी जल जाएगा तिया आपके ट्रेंपरिचर ट्रेंपरिचर बोल रहो हूँ वह ट्रांस्मिशन आइल का प्रेसर सो करता है और यह ट्रांस्मिशन आइल का ट्रेंपरिचर सो करता है जो उसके उपर जस्ट लगा है यह ट्रांस्मिशन यहां पर दिया अगर यह लगा है उपर है दोस्तो ऐसे यह वाली लाइट जल जाएगी और दोस्तो यह आपकी एयर फिल्टर है एयर फिल्टर जो साफ करते हैं डेश्ट उसको वह अगर साफ नहीं हुआ है या फिर वहां से कुछ भी डेश्ट उस्त है अंदर तो यह वाली लाइट आपके मसीन में जल जाएगी मतलब आपको अगर जल गई तो उसको चेक कराना पड़ेगा एंड दोस्तों यह वाटर से पटेर का है जो वहां पर लगा रहता है राइट साइड पीधा वहां से आपको मतलब अगर डीजल पानी जो आती है तो उसमें लिखा है तो यह वूफाला है इक अगर यह वाट लाइड जल तो आपको वाटर से पटstein करना है ढती है यहां पर लाइड तो तो अगराय पर इसको आपको चमें लो जाता है तो आप देख सकते हैं के व depende स्पीच रहती गाडी में llamus यह लिखा है check few level before start यहां दोस्तों यहां पे आपका यह reading सो करता है यह घंटे की reading है दोस्तों मतलब इत्ती machine चल चुकी है यह point लगा रहता है यह 10 point मतलब इसमें चलते हैं 10 point में 1.6 minute का होता है तो यहां से आपकी meter की reading पता चल जाती ही गाड़ी की कि यहां पे eco mode and power mode की बैजिंग लगी है और दोस्तों यहां पे 12 volt का mobile charger का socket मिलता है दोस्तों इसमें अपन यह वाला box लगा है यहां से अपन mobile charge करते हैं इसे mobile charge होता है दोस्तों तो यह अपनी सुधा के अंसार है बस दोस्तों मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो पर तब तक कि लिए नमस्कार इसे अपनी तोस्तों मिलते हैं